नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. जैसा कि आपको मालूम होगा, समय समय पर मैं आपको ऑथेंटिक जानकारी देता रहता हूँ। जो भी जानकारी मुझे कलेक्ट होती है, मुझे प्राप्त होती है, मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। हमने आपसे कहा था कि सरकार सरकारी स्कूलों को प्राइवेट कर सकती है, निजीकरण के क्षेत्र में झोंक सकती है और जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले प्रतियोगी छात्र हैं उनको झटका लग सकता है। साथ साथ सबसे बड़ा झटका गरीबों को लगेगा, जो गरीब घर के बच्चे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी, सबसे अहम सवाल है। सरकारी स्कूलों को प्राइवेट करने की तैयारी चल रही है, यह पूर्णतः सत्य है। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, यूपी में पीपीपी मॉडल पर चलेंगे सरकारी स्कूल। और आरटीआई में जो खुलासा हुआ है उस पर भी बात करेंगे। यूपी के सरकारी स्कूल अब पीपीपी यानी कि ट्रिपल पी मॉडल पर भी चलेंगे। इसका मतलब है कि सरकार स्कूलों की बिल्डिंग देगी और संचालन प्राइवेट संस्थानों व निजी व्यक्तियों को दिया जाएगा। महत्वपूर्ण प्रकरणों में नीति निर्धारण एवं क्रियान्वयन में सहायता करने के लिए विभाग में एक विशेष कार्याधिकारी अधिकारी सलाहकार का पद सृजित किया जा सकता है। अब इससे क्या होगा? गरीब बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई नहीं कर पाएंगे और जो सरकारी शिक्षक बनने का सपना देख रहे थे उनका सपना चूर-चूर होगा। कुछ लोग हमसे कमेंट के माध्यम से बात भी कर रहे थे, हमसे कह रहे थे कि आपको कुछ नहीं पता, सत्तानवे हज़ार आएगी, जैसे ही सरकार बनेगी bjp की, सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती आने वाली है, जमकर भर्तियां होंगी, इतनी भर्ती होगी उसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते। मैंने कहा समय का इंतजार करिए, आउटसोर्सिंग और संविदा के अलावा आपको कुछ नहीं मिलने वाला है और जो मिलेगा वह ऊंट के मुंह में जीरा होगा। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, सरकार शिक्षा के निजीकरण की साजिश कर रही है। आरटीआई के तहत प्रत्येक बच्चे को शिक्षा देना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है, जिसमें सरकार अक्षम है। इससे दुखद क्या हो सकता है? ट्रिपल पी मॉडल के जरिए शिक्षा व्यवस्था निजी हाथों में देने पर गरीब का बच्चा आगे नहीं बढ़ सकेगा, ऐसा सुरेश कुमार त्रिपाठी का कहना है, शिक्षक विधायक हैं। आप दिल्ली को देखिए, दिल्ली में प्राइवेट कॉलेज से नाम कटाकर लोग अपने बच्चे को सरकारी कॉलेज में क्यों कर रहे हैं? वहाँ की शिक्षा व्यवस्था बहुत ही बेहतर है। और bjp की नीतियाँ देखिए, प्राइवेट करना मतलब कि मोदी सरकार में रेलवे का निजीकरण, एयरलाइन का निजीकरण, सब कुछ निजी हाथों में सौंप देना। भैया निजी हाथों में सौंपेंगे आप तो महंगाई बढ़ेगी। रेल का टिकट जो दस रुपये का था वह बीस होगा, जब सब निजी हाथों में जाएगा तो महंगाई बढ़ेगी। अब जो बच्चे पाँच रुपये में पढ़ाई करते थे उन्हें अब दो सौ, चार सौ रुपये देना पड़ेगा अगर निजी हाथों में सरकारी स्कूलों को सौंप दिया गया। तो भैया अगर आप शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, ईश्वर से कामना करता हूं कि आप शिक्षक बन पाएँ और सरकार ये सब काम ना करे, शिक्षक भर्ती निकाले, सत्तानवे हज़ार भर्ती निकाले, उसके बाद अस्सी हज़ार भर्ती निकाले, साठ हज़ार भर्ती निकाले, जितने पद रिक्त हैं उससे भरा जाए। लेकिन आज के समाचार पत्रों को पढ़ने के बाद मेरी बातें सही होती नज़र आ रही हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ईश्वर ना करे कि गरीब के बच्चे अनपढ़ रह जाएं, क्योंकि जब सरकारी स्कूलों का निजीकरण होगा तो गरीब के बच्चे उतना पैसा देकर पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। अगर वर्तमान में इतना पैसा होता तो आज प्राइवेट स्कूल में पढ़ते। तो स्थिति बहुत ही दयनीय है, मैं बहुत अच्छा इसे नहीं मानूंगा। और जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, जो शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं, उनके लिए एक झटका है। uttarpradesh चल पड़ा है संविदा की ओर, यह कहना गलत नहीं होगा। फिलहाल आगे क्या होगा यह देखने वाली बात होगी, लेकिन आज के समाचार पत्र में जो लिखा हुआ है उसी के आधार पर हमने जानकारी आपको दी है। आपको बताना चाहता हूँ एक सौ इक्यानवे स्कूल बनकर तैयार हो गए हैं। अब क्या होगा क्या नहीं होगा, बस आप 2024 की बात का इंतज़ार करिए, क्योंकि 2024 तक ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। 2024 के बाद क्या होगा ईश्वर जाने। आगे की प्रक्रियाएं बढ़ती रहेंगी और आपको जानकारी इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।